नमस्कार स्पोर्ट्स अड़ा में अभी की बड़ी खबर आपके सामने नहीं पच्रही कप्तान रोहिश शर्मा को वंडे की हार बोले भारते टीम को हराने की शाजिस हुई है वरना लक्षे बहुत ही छोटा था चेन नहीं में बुद्वार को खेले गए तीसरे और निणायक वंडे मैच में आस्टेलिया की टीम ने टीम इंडिया को 21 रनों से मात दे दी कंगारू टीम ने इसी के साथ ही भारत को भारत में हराते हुए उसके खिलाफ तीन मैचों की वंडे सीरिस पर दो एक से कबजा कर लिया है और उस्टेलिया के खिलाफ वंडे सीरिस में करारी हार जेलने के बाद टीम इंडिया के कप्तान रोहिशर्मा बेहत गुस्से में नजर आए और उन्होंने सारा दोश चेननाई स्टेडियम असोशेशन पर फोर दिया रोहिशर्मा ने वंडे सीरिस हारने के बाद कहा चेननाई की पिच पर 299 रन कोई जादा नहीं थे लेकिन दूसरे हाफ में टीम इंडिया जब बल्लबाजी करने के लिए उतरी तो विकेट काफी चेलेंजिंग हो गया था कप्तान रोहिशर्मा के मताबिक हार का पूरा दोश चेननाई स्टेडियम की पिच को जाता है वैसे आप इस बात से सहमत है या नहीं कमेंट करके जरूर बताएं